अगला भाग लेकर के आए हैं और उसको हम पूरी अच्छे तरीके से कंप्लीट करेंगे तो देखिए दोस्तों बहुत दो वीडियो आपको बना कर प्रवाइड कर दिया है उसमें अब हमारा जैसे भूमि पैमाइस में तीन टॉपिक थे एक था आपका क्या यंत्र तो यंत् मात्रक या इकाई तो आज हम लोग मात्रक पढ़ेंगे तीसरा बचेगा आपका छेत्रफल और छेत्रफल के बाद कैसे हम लोग साही मात्रक से मेट्रिक मात्रक में कनवर्ट करेंगे क्या होता है साही मात्रक क्या होता है मेट्रिक मात्रक आज हम यहीं पढ़ेंगे आपको है क्या मात्रक देखिए आप लोग हेड़िंग डालेंगे यह हैं डालेंगे भूमी मापन के मात्रक ने क्या यह डालेंगे भूमी मापन के मात्रक टेख है भूम ही मापन के मात्रक अब इसमें आप पहली यह डालेंगे लंबाई लंबाई में अभी हमने भूम मात्रक में जो बताया है जैसे इंच फूट गज चेन यह सब क्या था यह सब लंबाई पूटे मिटते हju गेज वर्ग फोट वर्ग मीटर यह सब छेत्रफखर होता है देखें क्या होता है इसमें इस तरहाइं जी है फोट कि जा यह सब लंबाई मापने के लिए क्या करते हैं प्रयोकिन फर्लांग को पूछा जाता है कितने फ़लांग लच्था लच्थासे वीमिलिमीटर हो गया मीटर हो गया डेसी मीटर हो गया यह सब क्या हते हैं लंबाई के मतर्क होते हैं थेख अब दूसरा हम लोग चलते हैं किसा छेत्रफल में छेत्रफल में सबसे पहले आप लेखें कच्चा भीगा क्या देखें कि कच्चा भीगा फिर पक्का भीगा कच्चा वगा पक्का वगा इसके बाद आपका आता है क्या कच्चा वगा पक्का वगा एकर यह सब। छेत्रफल के मात रखें इसमें और भी आती है क्या कच्वानसी अभी हम करेंगे कैका कच्वांसी यह सब च्षत्रफल के मापने की इकाई है ते जी अंग्रेज जब आये थे अंग्रेज जब नहीं आये तो उसके पहले अंग्रेजों के आने से पहले मतलब अंग्रेजियों काने से पहले मतलब लगबग 1826 में 1826 से पहले भारत में केवल दो पैमाने चलते थे ठेके कौन दो पैमाने चलते थे पहले पैमाना था आपका वो था गज ए सिकंदरी क्या था गज ए सिकंदरी ये अंग्रेजियों के आने से पहले जब मुगलकाल था अपना वो था गज ए सिकंदरी ठेक है गज ए सिकंदरी था और दूसरा था आपका गज ए इलाही है दूसरा था गज ए इस इलाही भेसे गज ए इलाही अकबर की सा उसनकाल में था और यह को सिखंद्री मुत ऑप पड़ा सिखंदर रोगया लोदी टेक है यह नहीं को वॉलत सिखंद्र जो उसने आपकिमठ गिया था ठेक है तो आग तो अग कभी-कभी कुछा जाता है कि ग गज ए सिकंदरी और गज ए इलाही का अनुपात क्या होता है तो आप यहीं पर लिख लेंगे कि 49 संबंदे 41 ठीक इन दोनों का अनुपात यहीं पर निकाल दे मतलब गज ए सिकंदरी अनुपात गज ए इलाही बराबर 49 संबंदे 41 कभी यह तो बस आपको पता और अचे अगर सिकंदरी क्या होता है छोटा होता है इलाही से एक है तो यह आपका कितने हैं चितने आपकोन है सब कोनोड करना है ठीक अब आपका आता है जैसे अब अंग्रेज के आने चैनले पहले मैंने बताई दिये कि 1 जन्वरी akaro26 से पहले य doorway होते थे अब अंग्रेज आ गए उनका पुछ आलग सिस्तम था तो वन लोगों की एंग्रेज्यों द्वारा जो है साही मात्रकों का प्रयोग किया गया ठीक है यह क्या हुआ और शाही मातरक। साही मातरक मतलब यी अंग्रेजय द्रॉल दॉर जो इस्तमाल कि गई किगे कि उसको हम देखते हैं तो गजय सिकंद्रि और जोटा होता हुटा है और गजय बढ़ा होता है एकबर सिकंदरी सिकंदर रोदी तो आपको इस तरह से अनुमाला लाएं कि अकबर महान सा सकता है इसलिए उसका बड़ा होगा मतलब 41 है इसका 49 है अनुपाग में बता रहा हूं ठीक है याद रखने का तरीका है अकबर ने गजे इलाही लाया था बड़ा था इस लेकता है इस वो ग प्रॉस्ट है हुआ है आगया उन्हें पापी अंग्रेश कoken आपकात्र लेके यह क्या है क्वादर की संदर की मात्र को कभी पlight करने वैद रूसरार से नहीं क्या हो जागा आपका यह लबाई में अकर लिए जातर उन हम अ मात्राएं इंच ऒज एक फोट यह सब अंग्रेजि ध्रह इस्तैमाल किये अग्वेट है तपर याड नियाधमस त्य स्क्राइभ इत्यादी बहुत हचा फोट खां। अब लंबाई के मात्रक हो गया अब यहां पर शेत्रफल की मात्रक देख लेते हूं कि अंग्रेज़ों दौरा जो लेके आए क्या एकड है ठीक है एकड है एकड हो गया और भार में आपका आउंस पाउंड अगर भार की बात करें भार में इन लोगों ने युनिट लाये थे पाउंड आउंस यह सब अंग्रिजियों द्वारा यूनिट्स साही मातरक इसी को बोलते हैं ठेक है यह जितने सारे हमने लिखे हैं अब 1958 के बाद कि 1958 के बाद है एक है उनिस ओठावन के बाद की बात करें तब हम हमारे सम्मिधान संसोधन हुआ एक अक्टूबर उनिस ओठावन को उसके बाद से यहां इंडिया में कि मिट्रिक सिस्टम लगा क्या लगा मेट्रिक सिस्टम इसे हम लोग मेट्रिक पढ़ाली भी बोलते हैं इसे यसाई पढ़ाली भी बोलते हैं यसाई सिस्टम थीक है एसाइश सिस्टम मोलते हैं इसमें इसमें जो यूनिट हो वो किसके इंतर गताते है कौन-कौन सी यूनिट होती है इसमें मीटर सेंटी मीटर कीलो मीटर डेसिमीटर यह सब हमारे मेर्टिक समिधान शुंदन के बाद झाया है मिट्टिक सिस्टम ठीक ऑंग्रेयर दोरा यह यह हमारे मिट्टिक सिस्टम खुद इंडिया का थेक इसमें आपका उद्भार के लिए ग्राम किलोग्राम ठीक है और क्विंटल कि टन यह सब इस्तमाल किया जाते हैं अब हमको यह समझना जिसे कभी-कभी आप देखों कि कि प्रॉपार्टी डिलर इसे एरिया के वह बात करें कि प्रॉपार्टी डिलर जो होते हैं मारे जो नहीं आप देखेंगे जमिन वगारे कि सौध रीटक है चितरपल की बात करते हैं तो प्रॉपार्टी डिलर की यू पूछा जा सकता है तो बता दे Mỹ इस लिए कि अभाट कौन सा एरिया इसत्तेवाल करता है बताता है वह वरग गज में बताता है कि इतने वरग गज हमारी जमीन है अब प्रोपरिटीडेलर के बाद आता है आपका जिसे पराधी करण वगारा हो गया इसंग्लिस के ऑंट करते हैं वर्ग मीटर में किसमें वर्ग मीटर में ठीक प्रोपरिटी डिलर बगाईररा सब वर्ग मेंटर में बात करते हैं ठेक है और आप लोग जमीनों की देखते होंगे कि जमीनुवाँ हigent पर कों से जमीन गहें। मतलब दस्तरकारी दस्ताभेजियो में तो सरकारी दस्तावेजों मैं खेत। का छेत्रफ है है तो सरकारी दस्ता वेजों में किसमें स्तमाल कारेता है हेक्टेर में से खस्रा फटवनहीं हो गया उसमें जब जमीन देखे आखया तो लिखिव द्रहेती है थीज्ट में इन रaimer हैती है अब हमारा अगला topic है कि लंबाई के किसके लंबाई के लंबाई के साही मातरक ठेक है लंबाई के साही मातरक अब लंबाई के साही मातरक में जैसे आप जैसे गाउं दियाद से तो होंगे ही आपको यह जाओ ऐसे एक ऐसलोती एक तो यहां पर रिखेंगे तुरिफ अटिएव लगे के थी बार्म 206 ट्री पारले कौइन कि यहां पर लिखूंग anti जौए तीन जौंक को गर रख दिया जाए तो उसके इक्वल टू जो लंबाई आती है उसको हम लोग बोलते हैं वन इंच है ठीक तो इंच की पैदावार यहां सो यह जो से ठीक है अब देखें एक एक इंच बराबर हो गई आपके थ्री बरले कोई ठीक है और आपको इतना पता है कि एक फुट बराबर क्या होता है कि 12 इंच कि इतना तो मैंने बहुत सारी वीडियों बता दिया और एक गज बराबर कि यह सब साही मात रखें तक इन्हीं का उपियों किया गया है मरद इसमें ठीक है एक गज बराबर तीन कि फुट ओके इसके बाद एक चैन मैंने बता दिया चैन क्या होती है गंट्री पिछली वीडियो मैंने सारा डिटेल बराज बताया है एक दो वीडियो जो डाला जरीब के बारे में ठीक है वहां पर जाईए उसको वाच करिए इंपोर्टन वीडियो है यहां से दो तीन कोस्चन आते हैं इसलिए तिन चार लेक्षर लग जाएंगे इसमें अभी हम चैन की बराबर होता है और अब सुट करेंगे टैन इनटु एक चैन बराबर कितना होता है एचा बलाबर कितना होता है वाइस घंज सेडश को जनके लिखेंगे तो अंच करके वैसे सेबन नाइन सेबन नाइन टू जिरो इंच ऐसे संतिंग आएगा ठीक है इतना इंच हो गया फरलांग के बारे पर अगर एक मील पूछा जाए बात नहीं करता कि तीन मील दूरी है चार मील दूरी आज तक आप लोग नहीं पता होगा तो आज जान लेजे एक मेल अब टेंच होता है तो 10 इंटू चेंग मतलब असी चेंग असी चेंग आगया एक चेंग बराबर 22 गज मतलब ऐसे कनवर्ट करके आप इसको इंच में बदल सकते हो ठीक है इंच में जब आप इसको बदलोगे तो आएगा 63360 इंच 63360 इंच कनवर्ट कैसे होगा देखे 80 एक चेंग बरावा कितना 22 गज एक गज में कितने फूट तीन फूट एक फूट में कितने इंच 12 जिसका करेंगे तो यह ठेक है यहां तक तक आपको किलियर होगा है कि यह हमारे साही मात्रक है अब हम कौन से मात्रक पर चलेंगे जो को 90 अब संसोधन हुआ उस मात्रक की पहुचंगे उस समात्रक का हमारा नाम क्या है कि पडाली मित्रिक शिस्टम लगाए गया और और मेट्रिक सिस्टम में मीटर इसे ही असाई सिस्टम भी बोलते हैं ठीक है मेट्रिक सिस्टम में हमको कौन-कौन सी यूनिट्स आती हैं जैसे मेट्रिक सिस्टम में हम ले ले तो सिधे-सिधे आजाएगा आपका सबसे पहले ताएगा मीटर सेंटीमीटर किलो मीटर तो एक एक किलो मीटर बराबर एक किलो मीटर बराबर यह सब आपको पता होगा लेकिन कुछ छोड़ना नहीं है दोस्तों कंसेप्ट वाइच चलेंगे आप यह नहीं क्या पाएंगे कि सर कोश्चन इससे बाहर गया है और हमको रटना पड़ रहा है यह सब बहुत है ना एक किलो सिस्टम है उनने सठाउन के बाद इस्तमाल किये गए अब सेंटीमेटर अब इसको एक डेसी मीटर कि डेसी मीटर परबाबर होगा 10 सेंटीमेटर यह यूनिट आप लोग घूल जाते हो इसको रख लेजेगा आपको यह भी पता होना चाहिए एक एंगे स्ट्राम बराबर तेंटी दूपवार माइनस टैन मीटर तो ऐसे करके यूनिट्स होती है इसमें मिली मीटर जैसे एक मिली मीटर बराबर अगर मीटर लिखें तो टेंटी दूपवार माइनस ट्री मीटर ठीक है तो यह सब इनूट आपको क्या होगा पता होगा तो दोस्तों इस वीडियो में लोग जितने टॉपिक किये हैं बस अब भूम 25 के बस एक आपका टॉपिक बज़ जा रहा है कि साही मातरकों को में कैसे बदले में लिट्री को साही में कितने कैसे बदले एकर्ड हेक्टेयर ठीक है बीघा कच्चा बीघा पक्का बीघा यह सब जितनी चीजे हैं अब आपको अगली वीडियो में हम टोटली कंप्लीट प्रोइड करवा देंगे और यह वीडियो आपको अगर अच्छी लगे होगे तो चै प्रोइश्टान